Hello friends, welcome to SSC crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। STATIC G.K के हर वो एक इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो कि आपके किसी भी Competitive Exam में आते हैं उसका पूरा यहाँ पर लिखा जोखा मैंने आपके सामने इस Pdf में प्रेजेंट कर दिया है। ठीक है, टोटल 115 टॉपिक्स हैं और ये जो 115 टॉपिक्स है ये सिर्फ SSC के exam के लिए ही इंपॉर्टेंट नहीं है। अगर आप UPSC की तैयारी करते हो, SSC की तैयारी करते हो, BANK की तैयारी करते हो, RAILWAY की तैयारी करते हो, कोई सा भी आप तैयारी करते हैं, बस आप अगर ये 115 टॉपिक्स को अगर आप कवर कर लिए, UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से तो ये 115 का 115 टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है। SSC के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो 50 टू 60 इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि SSC कवर करता है और यहाँ से क्वेश्चंस बार-बार पूछे जाते हैं। SSC हो, BANK हो, RAILWAY हो, इसमें से 50 टू 60 हार्डली आप मान के चलिए 70 टॉपिक्स होंगे, लेकिन UPSC के पॉइंट ऑफ व्यू से ये सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं। तो अगर UPSC वाले कोई देख रहे हैं तो ये पूरा जो है टॉपिक्स को आपको कवर करना है, SSC वाले हैं तो 70 टॉपिक्स को इसमें से कवर करना है। और मैंने अपने चैनल पे ऑलरेडी 70 टू 75% हर एक टॉपिक्स को मैंने कवर करा रखा है। अगर आप लास्ट के 5 मंथ्स का अगर आप वीडियो उठाएंगे उसमें से बहुत सारे टॉपिक्स हैं जो कि ऑलरेडी कवर हो चुके हैं, बट कोई नहीं, कवर हो गए हैं, वापस से रिवीजन करवाएंगे आपको, उसका भी टेंशन लेना नहीं है। मैंने ऐसा सोचा है कि क्योंकि अभी exam में भी टाइम है, डिले है और अभी रिवीजन भी कराना है, तो मैं 3 महीने का टारगेट लेके चल रहा हूँ। ठीक है, 3 मंथ्स के अंदर में ये सारे टॉपिक्स को एक बार अच्छे से कवर भी कराना है और आपको इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो है के रिगार्डिंग जो इंपॉर्टेंट Pdf भी है नोट्स के रूप में आपको प्रोवाइड करना भी है, एमसीक्यू के रूप में भी प्रोवाइड करना है, ताकि कहीं से कोई दिक्कत नहीं हो। ठीक है, क्योंकि STATIC G.K एक बार प्रिपरेशन होता है और उसका प्रिपरेशन को रिवीजन आपका बार-बार होता है, समझ गए। नोट्स आपका एक ही बार बनेगा और रिवीजन जो है आपका बार-बार होगा। और एक बार अगर STATIC G.K अगर आप अच्छे से कवर कर लेते हैं तो आप किसी भी डिबेट में आपके पास इतना ज़्यादा नॉलेज होगा, इतना ज़्यादा इन्फॉर्मेशन होगा, कंटेंट होगा कि अगर 10 लोग बैठे हैं तो सिर्फ और सिर्फ नज़र जो है आपके तरफ ही होगा, क्योंकि आप इतना अच्छा डाटा प्रेजेंट करेंगे अपने STATIC G.K के माध्यम से कि आपका जो वैल्यू होगा वो सबसे ज़्यादा होगा। ठीक है, किसी भी Competitive Exam में अगर आप बैठेंगे तो आपको सबसे ज़्यादा मार्क्स आने की पूरी पूरी संभावना है, क्योंकि आपने हर एक टॉपिक्स को स्टैटिक का कवर कर रखा है। ठीक है, तो यहाँ देखिए जितने सारे टॉपिक्स हैं, क्या-क्या टॉपिक्स है थोड़ा उसके बारे में भी देख लेते हैं कुछ। ठीक है, जैसे कि देखिए इंपॉर्टेंट रिवॉल्यूशन इन इंडिया, ठीक है, river side cities in India, boundary lines, space centre, state के governor, chief minister, coal industry, bank के हेडक्वार्टर लिस्ट, ठीक है, ये सारे कुछ जितने भी इंपॉर्टेंट आप देख रहे हैं, national park, wild life sanctuary, ये सब है, सबमिट्स हो गए आपके। ठीक है, ये सारे इंपॉर्टेंट चीज़ जो है आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और ये सारे चीज़ को आने वाले 3 महीना के अंदर में हम लोगों को कवर करना है। और इसके लिए मैं कैसे करवाने वाला हूँ थोड़ा उसका भी इंफॉर्मेशन मैं आपको दे दूँ। जैसा कि आपको पता ही है, शेड्यूल सब पता है आपको।
कि आने वाले टाइम में जो है एक बार जब एडवांस मैथ्स आपका कंप्लीट हो जाएगा, मैथ्स का जो मैथ्स का मैंने टाइम रखा है 12 बजे से, तो ये एडवांस मैथ्स अभी ज्योमेट्री बचा है और आपका मेंसुरेशन बचा है, जब ये दो कंप्लीट हो जाएंगे तो मैथ्स का सारा पीडीएफ आपको दे दिया जाएगा। उसके बाद आप बस इसको रिवीजन करेंगे और इसी टाइम पे आपका एक STATIC G.K का कंटेंट आता रहेगा, ठीक है। जीके का भी क्लास जो चल रहा है आपका, वो क्लास आपका कंटिन्यू रहेगा वो सब। लेकिन फिर भी एक वीक में मेरा अपना मानना रहेगा, एक वीक में अराउंड फाइव टॉपिक्स को कवर करना है और एक वीक का इस फाइव टॉपिक्स के रिगार्डिंग आपके टेस्ट भी लेते रहने हैं, ठीक है। ये सारे चीज़ करना है, आने वाले टाइम में आपको सब पता चलेगा। फाइव टॉपिक्स एक वीक में कवर करना है और उसके, उससे, उसी पीडीएफ से जो आपका है एमसीक्यू के फॉर्म में आपका टेस्ट भी लेते चलना है, ताकि आप अच्छे से पढ़ाई भी कर सकें और आपका रिवीजन भी हो सके टेस्ट के माध्यम से, ठीक है। टाइम वही रहेगा, नौ बजे से आपका टाइम रहेगा। मैं थोड़ा सा वहाँ पर जिस दिन नौ बजे से आपका STATIC G.K रहेगा तो जीके को मॉर्निंग में शिफ्ट कर देंगे। आप बस मेरे साथ जुड़े रहिए, आपको हर एक इन्फॉर्मेशन telegram पे मिलता रहेगा। telegram का नाम है आपका SSC CRACKERS, ठीक है ना। SSC CRACKERS telegram पे है, नाइन थाउजेंड प्लस आपके वहाँ पर सब्सक्राइबर हैं, तो वहाँ पर आप ज्वाइन कर लेना telegram को, हर एक चीज़ आपको अपडेट होता रहेगा। समझ गए फ्रेंड्स? तो आपका बस काम है कि इसका जो ये, ये जो पीडीएफ है टॉपिक वाला, वो मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। और आपको कैसे कवर करना है, स्टार्टिंग से कवर करना है, जिस फॉर्म में दिया हुआ है बस उसी फॉर्म में आपको कवर करना है, ठीक है। आपका काम है ये वन टू थ्री फोर फाइव, ठीक है, ये फाइव तक आपको कवर करना है इस वीक में, ठीक है। आने वाला जो वीक होगा फाइव कर सकते हो, सेवन कर सकते हो, ठीक है, वो सब आपको कवर करते चलना है। और इसी के रिगार्डिंग जो है आपका एक टाइम ऐसा होगा जो मैं आपका टेस्ट भी लेता रहूँगा, ठीक है। ये आपको खुद से कवर करना है और पीडीएफ जो है मैं आपको देता रहूँगा टाइम टू टाइम, ठीक है। समझ गए? तो उम्मीद है कि आपको सारे टॉपिक्स यहाँ से मिल चुके हैं, आप इस सबको कवर कर लेंगे। एक बार गो थ्रू हो लेना पीडीएफ के माध्यम से, ठीक है फ्रेंड्स। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल the best.